अच्छा।
एक कुर्सी वाले ने आज जो आया था वही वो भी चिल्ला रहा था चार सौ चार सौ चार सौ।
अच्छा।
बाद में क्या नाम है उसको हालात जब उसने देखा तो डेढ़ सौ की कुर्सी बेच के चला गया।
अच्छा।
है और दस सालों से देश में सरकार है, कौन सी वैकेंसी आओ? आओ इस देश की नब्बे परसेंट पूंजी चंद उद्योगपतियों के हाथ में रहेगी और देश का मिडिल क्लास भीख मांगने के लिए तड़प रहेगा। भीख नहीं, भीख नहीं, सम्मान चाहिए। कोई नहीं है टक्कर में।
हाँ।
समाजवादी पार्टी जिंदाबाद और जीत की ओर अग्रसर, एक लाख वोट से जीतेंगे।
हाँ। पिछली बार गठबंधन था बसपा से तब न जीते थे।
ऐसा है, पिछली बार गठबंधन था, समाजवादी पार्टी जनपद Jaunpur की जो सीट है वो समाजवादी पार्टी की परंपरागत सीट है।
हाँ। हम्म।
इस सीट पे भ्रम में लोग ना रहे कि हम चुनाव जीतेंगे। समाजवादी पार्टी डेढ़ लाख वोटों से चुनाव जीतने जा रही है।
हम्म। डेढ़ लाख।
हाँ, डेढ़ लाख, डेढ़ लाख से ज्यादा वोटों से चुनाव जीतेगी।
अच्छा, कैसी कैसे लगा लिए सब? क्योंकि पहले पिछले नहीं नहीं पिछली बार बसपा थी साथ में तब ना।
ये ये आप आप लोग खोजिए। पिछली बार बसपा थी साथ में ना, इस बार बसपा नहीं है, हम अकेले हैं।
हम्म। हाँ, ये अकेले।
समाजवादी पार्टी की परंपरागत सीट है। इसके पहले भी पारसनाथ यादव दो बार पार्लियामेंट यहाँ से रहे हैं।
हम्म।
इसके पहले समाजवादी पार्टी का इतिहास रहा।
हाँ।
समाजवादी पार्टी का गढ़ है भाई, तो इसलिए समाजवादी पार्टी यहाँ जीत रही है।
अच्छा। हाँ।
बाबू सिंह कुशवाहा के
भाजपा का रे गढ़ वढ़ खत्म हो गया है अब।
भाजपा के पास कुछ नहीं बचा है।
हाँ।
भाजपा जुमला पार्टी है।
हाँ।
उनके प्रधानमंत्री से लेके जो भी दो हज़ार चौदह में उन्होंने घोषणा पत्र जारी किया था, एक भी घोषणा पत्र पर अपने काम नहीं किया। देश के नौजवानों के भविष्य का सवाल है। क्या रोजगार दिया इन्होंने? बीस लाख दिया आज तक? मैं पूछता हूँ, जी एस टी के नाम पे व्यापारियों को लूट लिया, महंगाई चरम सीमा पे है, भ्रष्टाचार बढ़ा है, आज क्या है इनके पास?
कह रहे हैं लोन दे रहे हैं।
लोन दे के, कर्जा दे करके कभी पेट भरेगा? आदमी को रोटी चाहिए, रोजगार चाहिए। सुनिए पहले, आदमी को रोटी चाहिए, रोजगार चाहिए, दवाई और पढ़ाई चाहिए। पढ़ाई की हालत बताइए क्या है, रोजगार की हालत क्या है? नौजवान हमारा सड़कों पे भटक रहा है। पिछले आठ सालों से उत्तर प्रदेश में सरकार है और दस सालों से देश में सरकार है। कौन सी वैकेंसी आओ आओ हुआ? कोई वैकेंसी पूरा कराए? इन्होंने पेपर लीक कराया। जिसको भी नौकरी देना चाहते हैं ये संघ के लोगों को और अपने लोगों को घुमा फिरा के नौकरी देते हैं और बाकी जो वैकेंसी आती है उसका पे, पेपर आउट कराते हैं। ये सरकार की जिम्मेदारी है पे, पर्चे को, पेपर को पूरी तरह से करना, उसको बहाल करना और इसके बाद नौकरी देना। नौजवान हमारा भटक रहा, आप दस साल में बता दीजिए किसी नौ, नौजवान को नौकरी मिली हो। जितने भी सार्वजनिक उपक्रम है सबको इन्होंने बेच लिया। रेल बेच दिया, भेल बेच दिया, हवाई जहाज बेच दिया, अड्डे बेच दिए, क्या नहीं किया इन्होंने? इनके पास कहाँ, इनके पास कोई विजन हो, सरकार के पास कोई विजन हो तो सरकार बताए।
नहीं, जिसको कह रहे हैं बेचने, जिसको कह रहे हैं आप बेचने की बात कहते हैं प्राइवेटाइजेशन हुआ है।
सरकार के पास कोई विजन विजन नहीं है क्या? प्राइवेटाइजेशन का क्या मतलब है? इस देश की नब्बे परसेंट पूंजी चंद उद्योगपतियों के हाथ में रहेगी और देश का मिडिल क्लास भीख मांगने के लिए तड़प रहेगा। अस्सी करोड़ लोगों को राशन पांच किलो दे देने से काम चल जाएगा? कि हमारे बच्चों को रोजगार चाहिए।
हमारे बच्चों को रोजगार चाहिए ना, रोजगार दें। हमको सस्ता सस्ती दवाई चाहिए, सस्ती दवाई दें। हमको भोजन चाहिए, पेट को भोजन चाहिए, रोटी दें। क्यों नहीं देते?
दे रहे हैं ना राशन, तो दे ही रहे हैं,
कहाँ दे रा, राशन? पांच किलो राशन आप महीने भर खा लोगे?
पेट भरने के लिए दे रहे हैं।
मेरा पूछने का सवाल है भारतीय जनता पार्टी के लोगों से कि पांच किलो राशन में किसी व्यक्ति का एक महीने का खर्चा चल जाए तो बताए कि हाँ चल जाएगा, बताए पांच किलो राशन से चला जाएगा।
भैया। और बी टी सी बेरोजगार बेचारे दर दर भटक रहे हैं, उनकी नियुक्ति करें, नहीं कर रहे हैं।
चलो यार खत्म करो, खत्म खत्म करो।
और इतनी बेरोजगारी बढ़ गई है, बी टी सी वाले लड़के बेचारे कटोरे भीख मांग रहे हैं, क्या करें?
हाँ।
अरे पूरा नौजवान त्रस्त है।
और इनको पचास सत्तर अस्सी हजार इनकी नियुक्ति होनी चाहिए बी टी सी बेरोजगारों को।
अरे एन डी ए गठबंधन में जो नेता है, कुछ लोग कहते हैं कि समाजवादी पार्टी की टोपी लगा के युवाओं को बैठा दिया जाता है जो है धरने पर।
ऐसा है, नौजवान अपने रोजगार की बात करेगा तो सरकार लाठी चलाती है, तो हम उनके साथ खड़े हैं, सीने से सीना जोड़ के, उनके कंधे से कंधा मिला के समाजवादी पार्टी के हर नौजवान खड़ा है।
हाँ, हाँ,
किसी के साथ अन्याय होगा, समाजवादी पार्टी का वर्कर खड़ा है उसके साथ। अन्याय और जुल्म के खिलाफ लड़ना समाजवादियों की पहचान है, ये किसी की बपौती नहीं है। अगर वो लड़ना चाहते हैं आवे। किसान छह महीना आंदोलन किया दिल्ली में, कि कील ठुकवा दिया, किसानों के लिए रास्ता नहीं दिया। इसके बाद किसान दोबारा जब आंदोलन करने चला है हरियाणा में, बॉर्डर पे गोली चलवा रहे हैं। जो जो रोटी पैदा करके देता है, जो पूरे देश को जो है कि राशन दे रहा है खाने के लिए, उसके ऊपर अन्नदाता जो है, आप उसके ऊपर गोली चलवा रहे हो। आप उसकी मांग मांगो, उसकी एम एस पी दो।
वो तो कह रहे, वो तो कह रहे, वो तो कह रहे किसान ही नहीं है वो।
किसान वो किसान नहीं है, वो चले आए। ये ये कहेंगे कि जो किसान है, ये जिसको किसान का सर्टिफिकेट देंगे वो किसान है। एक डिसमिल का व्यक्ति जिसके नाम से जमीन है वो भी किसान है, मजदूर किसान है।
दो हजार सम्मान निधि भी दे रहे हैं ना।
सम्मान निधि दो हजार की सम्मान निधि खाने को देगी। किसान को एम एस पी दो, किसान के खेतों में पानी दो, किसान की फसल का उचित मूल्य दो। एम एस पी वापस कर लो अपनी, एम एस पी नहीं चाहिए। वो जो दो दो हजार किसान सम्मान निधि है उसको वापस कर लो। हमको एम एस पी दो, हमारे खेतों में पानी दो, हमको सस्ता बीज दो, हमको सस्ता खाद दो, हम हम अपनी पैदावार कर लेंगे और हमारी उपज का उचित मूल्य दो। भीख नहीं, सम्मान चाहिए।
अच्छा चलिए, भीख नहीं सम्मान चाहिए। से बाबू सिंह कुशवाहा जी को उतार दिया गया है। आप ही के बीच से एक प्रत्याशी का नाम आ रहा था कि उन्हें टिकट मिलेगा, लेकिन उन्हें टिकट नहीं मिला। नाराजगी तो नहीं है ना?
किसी बात की नाराजगी नहीं। हमारा नारा है एक निशान एक नेता, साइकिल निशान साइकिल निशान। हम न बाबू सिंह कुशवाहा और किसी व्यक्ति को हम अपना नेता नहीं मानते। हमारा नेता akhilesh yadav है, हमारा निशान साइकिल है। तो कोई विरोध न Jaunpur में है न आगे रहेगा।
तो क्या आप Jaunpur से हैं, क्या मुद्दे दिखते हैं कि akhilesh yadav का जो प्रत्याशी जीत कर जाएगा तो मुद्दों को जो है वो जो मुद्दे हैं उस पर काम करेगा?
दो हज़ार बारह से लेकर दो हज़ार सत्रह तक हमारी सरकार थी उत्तर प्रदेश के अंदर, जनपद Jaunpur के अंदर जहां सद्भावना पुल दिया गया, वहीं पर कई सौ छोटे बड़े पुल दिए गए। वहीं पर चौड़ीकरण का जितना काम आप देख रहे हैं, चाहे बदलापुर पड़ाव हो, चाहे वो शकरमंडी हो, चाहे वो टी बी हॉस्पिटल रोड हो, ये तमाम जगहों पर विकास कार्य पाँच साल के अंदर समाजवादी सरकार ने किया था। और जनपद Jaunpur के अंदर राजकीय मेडिकल कॉलेज देने का काम किया था समाजवादी पार्टी ने, जो कि दो हज़ार बारह से सत्रह के बीच में दिया था। आज दो हज़ार चौबीस हो रहा है, अभी तक राजकीय मेडिकल कंप्लीट नहीं हो पाया। यही सरकार की उपलब्धि है।
अच्छा, तो सरकार कह रही बहुत काम हो रहा है सरकार में। सरकार जो है कह रही है कि मतलब चार सौ के पार का आंकड़ा दे रही है, कह रही है कि अब जो है इस बार भी सरकार बनेगी तो भाजपा की बनेगी, मोदी जी जो है प्रधानमंत्री बनेंगे।
देखिए, आपने कहा कि विकास कार्य बहुत हो रहे हैं, आप देखना चाहिए आपको विकास, आप खुद पत्रकार हैं, आप देखिए कि जनपद जौन इनका जितना विकास है सब लफ्जों पे है, जुमलों से है। विकास कार्य सिर्फ समाजवादी पार्टी कराना जानती है और करना जानती है। इनका जितना भी विकास कार्य है सब जुमलों पे है। आप बताओ पंद्रह लाख लोगों को मिला, आज तक नहीं मिला। आप बताओ, ये आज जो नारा दे रहे हैं चार सौ पार, आज हमारे मोहल्ले में एक कुर्सी बेचने वाला आया था, उसने कहा कि चार सौ की कुर्सी, चार सौ की कुर्सी, लेकिन बाद में वो डेढ़ सौ की कुर्सी बेच के गया। वही होने जा रहा है, ये डेढ़ सौ पे सिमटने जा रहे हैं।
अच्छा।
एक कुर्सी वाले ने आज जो आया था वही वो भी चिल्ला रहा था चार सौ चार सौ चार सौ।
अच्छा।
बाद में क्या नाम है उसको हालात जब उसने देखा तो डेढ़ सौ की कुर्सी बेच के चला गया।
अच्छा, मतलब कुर्सी से कंपैरिजन कर दिया, सीट कम आने वाली है क्या बात?
डेढ़ सौ डेढ़ सौ से ऊपर नहीं आएगी, डेढ़ सौ कुर्सी से ऊपर नहीं आएगी, क्योंकि पी डी ए पूरा पी डी ए पूरे भारत में जाग चुका है।
अच्छा,
पिछड़ा, दलित, अकलियत और अगड़ा, परेशान अगड़ा वो जाग गया है। नौजवान नौकरी मांग मांग रहा है, बच्चे का नाम आत्महत्या कर रहे हैं। आप बताओ कि साठ हजार साठ हजार पुलिस भर्ती के लिए और पुलिस भर्ती के लिए आप बताइए कि साठ लाख लोगों ने आवेदन कर दिया। साठ लाख लोग, बेरोजगारी का आलम इसी यहाँ दिखाई दे रहा है कि साठ हजार के लिए साठ लाख लोगों ने आवेदन किया और उनके पर्चे भी लिख कर दिए गए। ये सरकार जानबूझ के पर्चा लीक करती है। आपसे बता दें, एक करोड़ अस्सी लाख लोग उत्तर प्रदेश के अंदर भाजपा सरकार से और नरेंद्र मोदी से नाराज है। नाराज इसलिए है कि हमारे बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ क्यों किया जा रहा है। <clears throat> अस्सी सीट पे दो लाख बीस हजार हर लोकसभा के अंदर खिलाफ लोग इनके हैं। जो पुलिस भर्ती के अंदर जिनके परिवार के लोगों ने पुलिस भर्ती में आवेदन किया था, इम्तिहान दिया था।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे साथ समाजवादी पार्टी के नेता थे।